द कॉन्फिडेंस गैप द्वारा रसेल हैरिस से सबक। 1. आत्मविश्वास एक कौशल है, गुण नहीं। आत्मविश्वास को अभ्यास और प्रयास से विकसित और मजबूत किया जा सकता है। आत्मविश्वास एक स्वाभाविक गुण नहीं है, बल्कि इसे सीखा और संवारा जा सकता है। नियमित अभ्यास और सही मानसिकता से कोई भी आत्मविश्वासी बन सकता है। 2. स्वयं-सम्मान नहीं, मूल्यों पर ध्यान दें। स्वयं-सम्मान या मान्यता प्राप्त करने की बजाय अपने मूल्यों के अनुसार जीना प्राथमिकता होनी चाहिए। अपने जीवन के महत्वपूर्ण मूल्यों को पहचानें और उनके अनुसार जीने की कोशिश करें। यह आपको आंतरिक संतुष्टि और सच्चे आत्मसम्मान की ओर ले जाएगा। 3. अपूर्णता को गले लगाएं। स्वीकार करें कि कोई भी पूर्ण नहीं है और गलतियां करना ठीक है। यह समझना जरूरी है कि हर इंसान गलतियां करता है और यही हमारी इंसानियत का हिस्सा है। गलतियों को सुधारने और उनसे सीखने की कोशिश करें। 4. स्वीकृति विकसित करें। अपनी अपूर्णताओं के बावजूद आत्मस्वीकृति और आत्मदया का अभ्यास करें। खुद को स्वीकार करना और अपनी कमजोरियों को समझना एक महत्वपूर्ण कदम है। इससे आपको अपनी असफलताओं से उबरने और बेहतर बनने की शक्ति मिलेगी। 5. भय के बावजूद कार्रवाई करें। भले ही आप डर या अनिश्चितता महसूस करें, अपने लक्ष्यों की ओर कार्रवाई करें। डर और संदेह के बावजूद छोटे छोटे कदम उठाने से आप अपने लक्ष्यों की ओर बढ़ सकते हैं। यह आपको आत्मविश्वासी और सक्षम महसूस कराएगा। 6. प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाए। विफलताओं और असफलताओं से सीखकर प्रतिरोधक क्षमता विकसित करें। असफलताएं और कठिनाइयां जीवन का हिस्सा हैं। इनसे सीखकर और अपने अनुभवों का विश्लेषण करके आप अधिक मजबूत और लचीला बन सकते हैं। 7. प्रक्रिया पर ध्यान दें, सिर्फ परिणाम पर नहीं। यात्रा का आनंद लें और प्रक्रिया से सीखें, न कि सिर्फ अंतिम परिणाम से। सफलता सिर्फ परिणाम में नहीं, बल्कि उसकी ओर बढ़ते हर कदम में होती है। प्रक्रिया का आनंद लेना और उससे सीखना अधिक महत्वपूर्ण है। 8. माइंडफुलनेस का अभ्यास करें। वर्तमान में बने रहने और ध्यान केंद्रित करने के लिए माइंडफुलनेस को अपनाएं। माइंडफुलनेस आपको वर्तमान क्षण में रहने और अपने विचारों को नियंत्रित करने में मदद करती है। यह आत्मविश्वास और मानसिक शांति को बढ़ावा देती है। 9. विकास की मानसिकता विकसित करें। चुनौतियों को अपनाएं और असफलताओं को विकास और सीखने के अवसर के रूप में देखें। विकास की मानसिकता आपको नई चुनौतियों का सामना करने और उनसे सीखने के लिए प्रेरित करती है। यह आपको आत्मसुधार।